पहाडी इलाकों में बर्फबारी शुड़ू होने से मैदानी इलाकों के मौसम ने फिर से करवच ली है सर्दहवाओं ने लोगों को ठिटुरने पर मजबूर किया है उत्तरभारत फिर से ठंड, शीत लहर और घने कोहरे की मार छेल रहा है इससे पहले अनुमान लगाया जा रहा था कि 15 जनवरी के बाद ठंड कम हो सकती है जिसे देखते हुए दिल्ली, उत्तरप्रदेश, बिहार, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा समेत कई जाज्यों में स्कूलों में सर्दियों की छुटियां घोशत की गई है इस बीच हरियाणा और पंजाब सरकार ने फिर से तापमान में गिरावट को देखते हुए विंटर वेकेशन बढ़ाने का फैसला किया है जबकि बिहार में 16 जनवरी से स्कूल खोले जाएंगे लेकिन स्कूल टाइम में बदलाव किया गया है आईए जानते हैं राज्यवार स्कूल खोलने पर ताजा अपडेट दिल्ली ठंड के चलते नई दिल्ली में 15 जनवरी तक सभी सरकारी और प्रावेट स्कूलों को बंद रखने का फैसला किया गया था शिक्षा निर्देशाले के निर्देशों के तहत राज्य सरकार ने एक नोटिस जारी कर विंटर विकेशन का एलान किया था हाला कि इस बीट कक्षा 9 से 12 तक के चात्रों की एक्स्ट्रा क्लासिस जारी रही अब स्कूल 16 जनवरी से खुलने वाले हैं शीत लहर और घने कोहरे के चलते चंडिगर के स्कूलों में शीत कालीन अवकाश बढ़ाने का फैसला किया गया है चंडिगर प्रशासन ने सरकारी सहायता प्राप्त और मान्यता प्राप्त निजी स्कूलों में कक्षा 8 तक एक छात्रों के लिए शीत कालीन अवकाश 21 जन्वरी तक बढ़ा दिया है कक्षा 9 से 12 तक के लिए पिछले देशों के अनुसार स्कूल जारी रहेंगे उप्तर प्रदेश, यूपी के कई जिलों में 14 जन्वरी तक के लिए विंटर विकेशन की घोशना की गई थी मैनपुरी, लकनाव समेत अन्य जिलों में छुट्टियां खत्म होने के साथ ही सोमवार से सभी कक्षाओं के लिए स्कूल फिर से खुलेंगे बिहार पटना के डियेम के चंद्र शेखर ने 16 जन्वरी सोमवार से सभी सरकारी और प्राविट स्कूलों को खोलने का आदेश जारी किया है जारी नोटिफिकेशन के अनुसार सभी स्कूलों में सुभा साढ़े नौ बज़े से दोपहर साढ़े बारा बज़े तक पढ़ाई होगी इसके साथ ही सभी शेक्षणिक गतिविधियों को भी फिर से शुरू करने के लिए कहा है जारखंट जारखंट के स्कूल 16 जनवरी 2023 से फिर से खुलेंगे शीतलहर के कारण कक्षा केजी से 5 वी तक के शीतकालीन अवकाष को 14 जनवरी तक बढ़ा दिया गया था कक्षा 6 से 8 तक के चात्रों के 9 जनवरी 2023 से खोले गये थे वहीं कक्षा 9 से 12 तक चात्रों की एक्स्ट्रा क्लास्स पहले से ही चल रही थी राजस्थान राजस्थान के विभिन्न जिलों जैसे की जैपुर 12 आदी में स्कूल 16 जनवरी 2023 से फिर से खुलने वाले हैं जैपुर के स्कूलों के लिए शीत लहर की स्थिति के कारण शीत लहर अवकाश 14 जनवरी तक बढ़ा दिया था हाला कि अब स्कूलों को फिर से खोलने की तयारी है हरियाना ठंड और शीत लहर के चलते हरियाना सरकार ने सभी स्कूलों का शीत कालीन अवकाश 21 जनवरी तक बढ़ा दिया है